नमस्कार। B.Com part first EFM paper first business economics part तेरह में आप सभी का स्वागत है। हम अभी एक महत्वपूर्ण विषय व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र पर चर्चा कर रहे हैं। व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र की वो दो शाखाएँ हैं जो आर्थिक समस्याओं को अध्ययन करने के लिए महत्वपूर्ण रोल प्ले करती हैं। इसी कड़ी में आज हम समष्टि अर्थशास्त्र का व्यावसायिक निर्णयों में महत्व के बारे में जानकारी लेंगे। व्यावसायिक अर्थशास्त्र में समष्टि अर्थशास्त्र एक महत्वपूर्ण शाखा है। इसका महत्व और उपयोग बहुत से क्षेत्रों में किया जाता है, जिसकी जानकारी अपन ने पिछले वीडियो में ली थी। तो व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र जो है, importance of micro economics in business decision, importance और यूजेस ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स को हम आज थोड़ा सा विस्तार पूर्वक समझने का प्रयास करेंगे। समष्टि अर्थशास्त्र संपूर्ण अर्थव्यवस्था के आर्थिक विश्लेषण की दृष्टि से अत्यधिक उपयोगी है। यह विभिन्न राष्ट्रीय समस्याओं का समाधान करके अर्थव्यवस्था के विकास के पथ पर अग्रसर करने में विशेष रूप से सहयोगी रहा है। तो समष्टि अर्थशास्त्र जो मैक्रो इकोनॉमिक्स जिसको कहा जाता है, macro economics is very helpful for the solving of the national problems and it is used for the development of the economy. तो इकोनॉमी को विकास के पथ पर अग्रसर करने के लिए समष्टि अर्थशास्त्र महत्वपूर्ण भूमिका रखता है। इसको हम निम्न बिंदुओं के माध्यम से समझ सकते हैं। We can understand by the following points. पहला है अर्थव्यवस्था की जटिलता को समझने में सहायक, helpful in understanding the complexity of the economy. अर्थव्यवस्था की जटिलता को समझने में सहायक। देखिए, अर्थव्यवस्था में बहुत सारी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स होती हैं और उन कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को किस प्रकार से, जटिल समस्याओं को किस प्रकार से सॉल्व किया जा सकता है, वो हम व्यष्टि अर्थ समष्टि अर्थशास्त्र के माध्यम से भली भांति समझ सकते हैं।
तो अर्थव्यवस्था में विद्यमान जटिलताओं को समझने के लिए समष्टि अर्थशास्त्र एक उपयोगी अर्थशास्त्र है। आधुनिक अर्थव्यवस्था में निरंतर जटिलताएँ बढ़ती जा रही है। समष्टि अर्थशास्त्र में इन जटिलताओं का अध्ययन किया जाता है और आसानी से समझा भी जा सकता है। यही नहीं, समष्टि अर्थशास्त्र में अर्थव्यवस्था में परिवर्तनों, अंतर संबंधों, आर्थिक संगठनों पर प्रभाव, प्रकाश आदि को आसानी से समझा जा सकता है। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है वो इकोनॉमी की जो कॉम्प्लेक्सिटी है उसको आसानी से समझने में काफ़ी हेल्प करती है और जो कॉम्प्लेक्सिटी, इकोनॉमी की जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो डे बाय डे बढ़ती जा रही है, इंक्रीज हो रही है और इसमें जो जो भी नए फैक्टर्स आते हैं किसी भी तरह के, उनको समझने में बहुत अधिक हमें सहायता मिलती है और बहुत ही यूज़फुल है। दूसरा है व्यष्टि अर्थशास्त्र की सीमाएँ, लिमिटेशन ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। देखिए, माइक्रो इकोनॉमिक्स व्यष्टि अर्थशास्त्र में, में भी समस्याओं को सॉल्व किया जाता है, लेकिन उसकी कुछ सीमाएँ हैं, लिमिटेशन है और उन लिमिटेशंस के कारण हम उसको पूर्णतः समस्याओं के समाधान में उपयोग नहीं कर सकते, प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं हो पाती है। इसलिए उसकी जगह पर हम समष्टि अर्थशास्त्र को आधार मानकर समस्याओं को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। कुछ आर्थिक समस्याएँ ऐसी होती हैं जिनका अध्ययन समष्टि रूप में ही किया जा सकता है, जैसे राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम। तो नेशनल इनकम पूरे नेशनल की होती है, उसको छोटे से भागों में डिवाइड करके आप जो है अध्ययन नहीं कर सकते। इस तरह से राजस्व, पब्लिक फाइनेंस है, सामान्य मूल्य स्तर है, जनरल प्राइस लेवल है, तो ये सब जो चीज़ें हैं वो समष्टि का विषय है जिनको आप व्यष्टि के माध्यम से सॉल्व नहीं कर सकते हैं। व्यष्टि अर्थशास्त्र के नियमों का निर्माण और उनकी जांच की जांच भी समष्टि रूप से ही की जा सकती है। अतः व्यष्टि अर्थशास्त्र की सीमाओं के कारण भी समष्टि अर्थशास्त्र उपयोगी हो गया है। नेक्स्ट है तीसरा, आर्थिक नियोजन में सहायक, हेल्पफुल इन इकोनॉमिक प्लानिंग। आधुनिक युग में आर्थिक नियोजन का महत्व निरंतर बढ़ता जा रहा है। यह आर्थिक विकास का प्रमुख यंत्र माना जाने लगा है। इसके अंतर्गत प्राकृतिक संसाधनों का अनुमान, विभिन्न क्षेत्रों के उद्देश्यों एवं लक्ष्यों का निर्धारण, विभिन्न क्षेत्रों की में समन्वय, आर्थिक नीतियों का निर्माण एवं लक्ष्यों की प्राप्ति आदि के कार्य संपन्न किए जाते हैं। इन सभी कामों के संचालन में अर्थशास्त्र, व्यष्टि समष्टि अर्थशास्त्र विशेष रूप से उपयोगी सिद्ध होता है। तो इकोनॉमिक प्लानिंग जो है एक समष्टि अर्थशास्त्र का महत्वपूर्ण विषय है। इकोनॉमिक प्लानिंग के माध्यम से ही किसी राष्ट्र का विकास, सर्वांगीण विकास, ओवरऑल जो डेवलपमेंट है वो डिपेंड करता है इकोनॉमिक प्लानिंग पर। इसलिए प्लानिंग में सभी लोगों को ध्यान में रखकर प्लानिंग की जाती है। इसलिए ये एक समष्टि का विषय है और समष्टि अर्थशास्त्र इसमें काफ़ी हमारी हेल्प करता है। नेक्स्ट है उचित आर्थिक नीतियों के निर्धारण में सहायक, helpful in formulating proper economic policy. कल्याणकारी सरकार आर्थिक नियोजन एवं आर्थिक समस्याओं की बढ़ती जटिलताओं के कारण सरकार का महत्व आर्थिक क्षेत्र में निरंतर बढ़ता जा रहा है। सरकार अर्थव्यवस्था के संचालन के लिए उत्पादन, व्यापार, राजस्व, मूल्य आदि से संबंधित नीतियों का निर्धारण करती है। समष्टि अर्थशास्त्र संपूर्ण अर्थव्यवस्था का चित्र प्रस्तुत करता है, जिससे नीति निर्धारण में बड़ी सहायता मिलती है। प्रोफेसर बोल्डिंग ने कहा है कि आर्थिक नीति की दृष्टि से समष्टि अर्थशास्त्र का बड़ा महत्व है, क्योंकि सरकार को आर्थिक नीतियों का संबंध किसी एक व्यक्ति से न होकर सभी व्यक्तियों के समूह से होता है। तो प्रोफेसर बोल्डिंग ने बहुत अच्छी बात कही है कि आर्थिक नीतियों का संबंध केवल एक व्यक्ति से न होकर के संपूर्ण जनसंख्या, संपूर्ण पॉपुलेशन, होल कंट्री से इसका रिलेशनशिप होता है। इसलिए सबको ध्यान में रखकर हमें नीति का निर्धारण करना पड़ता है और सबको ध्यान में रखने वाली बात समष्टि अर्थशास्त्र का विषय है। इसलिए समष्टि अर्थशास्त्र आर्थिक नीति के निर्धारण में काफ़ी हेल्पफुल है, काफ़ी सहायता करता है। इसके माध्यम से उत्पादन, व्यापार, राजस्व, मूल्य, प्रोडक्शन, ट्रेड, पब्लिक फाइनेंस और प्राइस आदि का निर्धारण किया जाता है और वो सभी लोगों को समान रूप से प्रभावित करता है। नेक्स्ट है विभिन्न समस्याओं के समाधान में सहायक, helpful in solving various problem. संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। इसलिए इसमें राष्ट्रीय आय, रोजगार, जनसंख्या, पूंजी निर्माण, आर्थिक विकास जैसी समस्याओं का समाधान ही समाधान हो जाता है। तो विभिन्न समस्याओं के समाधान में सहायक, helpful in solving various problem. तो संपूर्ण अर्थव्यवस्था की जितनी भी समस्याएं होती है, जैसे नेशनल इनकम है, एम्प्लॉयमेंट है, पॉपुलेशन है, कैपिटल है या कैपिटल फॉर्मेशन है या इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, इन सब समस्याओं का समाधान समष्टि अर्थशास्त्र के माध्यम से आसानी से हो जाता है। फिर है मूल्य स्तर में परिवर्तन का अध्ययन, study of change in price level. तो प्राइस लेवल में जो चेंजेस होते हैं उसका अध्ययन भी हम समष्टि अर्थशास्त्र के माध्यम से कर सकते हैं, जिसमें सामान्य मूल्य स्तर में वृद्धि, मुद्रा प्रसार या सामान्य मूल्य स्तर में कमी, मुद्रा संकुचन के प्रभावों की व्याख्या करते हुए समष्टि अर्थशास्त्र यह बताता है कि मुद्रा प्रसार या मुद्रा संकुचन से देश के किस वर्ग की वर्ग को लाभ हो रहा है, किस वर्ग को इससे हानि हो रही है। सरकार इसके आधार पर देश के विभिन्न वर्गों के अधिकतम कल्याण हेतु नीतियाँ बना सकती है और मुद्रा प्रसार और मुद्रा संकुचन के प्रतिकूल प्रभावों को रोक सकती है। तो देखिए, मुद्रा प्रसार और मुद्रा मुद्रा संकुचन दोनों की अधिकता जो है, दोनों की जो अधिकता है, वह निश्चित रूप से अर्थव्यवस्था पर और लोगों पर प्रतिकूल प्रभाव छोड़ती है। तो उन प्रतिकूल प्रभावों को कम करने के लिए, उन प्रतिकूल प्रभावों को हटाने के लिए समष्टि अर्थशास्त्र जो है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसमें मुद्रा प्रसार और मुद्रा संकुचन आदि को बहुत ही अच्छे ढंग से समझने का प्रयास किया जाता है। नेक्स्ट है व्यापार चक्रों की समस्या, problems of trade cycle. Trade cycle आर्थिक तेजी तथा मंदी की स्थिति व्यापार चक्रों के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होती है, जिसमें आय, निवेश, रोजगार आदि आर्थिक क्रियाओं में उतार चढ़ाव उत्पन्न होता है। समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत व्यापार चक्रों का भी विश्लेषण किया जाता है। परिणाम स्वरूप इनके उत्पन्न होने के कारणों और उनके रोकने के उपाय किए जा सकते हैं। तो व्यापार चक्र यानी कि आर्थिक तेजी और मंदी दोनों ही स्थितियाँ अर्थव्यवस्था पर बुरा प्रभाव डाल सकती हैं। इसलिए इनको नियंत्रित करना, इनकी गति को धीमा करना, इनकी गति को रोक करके रखना, ये समष्टि अर्थशास्त्र का विषय है और उसी के माध्यम से इसको जो है रोका जा सकता है और समस्या का समाधान किया जा सकता है। नेक्स्ट है समष्टि मूलक विरोधाभासों से सुरक्षा। बहुत सारे ऐसे विरोधाभास होते हैं, पैराडॉक्स होते हैं। उन पैराडॉक्स को मैक्रा मैक्रो पैराडॉक्स के नाम से जाना जाता है। तो वेक ऑफ मैक्रो पैराडॉक्स, समष्टि मूलक for the wake of macro paradox में समष्टि अर्थशास्त्र बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका प्ले करता है। कुछ आर्थिक इकाइयाँ तथा व्यक्तियों के संदर्भ में सही बैठते हैं ये पैराडॉक्स, लेकिन समाज के संदर्भ में ये पैराडॉक्स जो है वो अनुकूल नहीं होते हैं। तो उन पैराडॉक्स को भी समष्टि अर्थशास्त्र के माध्यम से कंट्रोल किया जा सकता है। उदाहरणार्थ एक व्यक्ति के लिए बचत गुणकारी है, लेकिन सभी लोग अगर पैसा बचाने लग जाएंगे तो अर्थव्यवस्था की प्रभावपूर्ण मांग में कमी आ जाएगी और प्रभावपूर्ण मांग कम होने से पूर्ति कम हो जाएगी, उत्पादन, आय, रोजगार इत्यादि पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। तो एक ये जो वेस्टिक जो पैराडॉक्स है, समष्टि मूलक पैराडॉक्स है, इस पर भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, जबकि आपको उसके बारे में रूट कॉज पता हो कि समस्या का रूट कॉज क्या है। नेक्स्ट है सामान्य बेरोजगारी का विश्लेषण। बेरोजगारी का प्रमुख कारण प्रभावपूर्ण मांग में कमी होता है। इसे दूर करने के लिए कुछ कुल विनियोग, कुल उत्पादन, कुल आय और कुल उपभोग को बढ़ाना चाहिए। तो ये सब जो विषय है वह समष्टि के विषय हैं और समष्टि के माध्यम से हम जो है आय, कुल आय, कुल रोजगार, कुल विनियोग, कुल उत्पादन, इन सबको बढ़ा सकते हैं, इन सबको हम जो है इंक्रीज़ कर सकते हैं और इन सबको इंक्रीज़ करके हम अनएम्प्लॉयमेंट की जो प्रॉब्लम है उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। यानी कि जो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट है या टोटल प्रोडक्शन है या टोटल इनकम है या टोटल कंजप्शन है, इनकी एक अच्छी समीकरण के माध्यम से हम अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट को दूर करने के लिए हमें अच्छा विनियोग चाहिए, अच्छा उपभोग चाहिए, अच्छा उत्पादन चाहिए और अच्छी आय चाहिए। तो ये तभी संभव है जब हम रूट कॉज में जाकर के जो है समष्टि के माध्यम से इस समस्या को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट और लास्ट है अंतर्राष्ट्रीय तुलना। इंटरनेशनल जो कंपैरिजन है उसके लिए भी समष्टि अर्थशास्त्र ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। अर्थात समष्टि का विषय होता है तुलनात्मक अध्ययन जो है, राष्ट्रों का तुलनात्मक अध्ययन एक समष्टि का विषय है और समष्टि अर्थशास्त्र के माध्यम से ही आप जो है दो राष्ट्रों की तुलना कर सकते हैं। जैसे राष्ट्रीय आय है, राष्ट्रीय आय समष्टि का विषय है, तो एक देश की राष्ट्रीय आय दूसरे देश की राष्ट्रीय आय का अगर कंपैरिजन करना है तो हमें समष्टि पर जाना पड़ेगा। इसी प्रकार से जनसंख्या का अध्ययन है या उपभोग का अध्ययन है या बचत का अध्ययन है या अन्य विभिन्न प्रकार की समस्याओं का अध्ययन है, तो वो सब जो है वह समष्टि अर्थशास्त्र का विषय है और समष्टि अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र के माध्यम से ही हम जो है इन समस्याओं को सॉल्व कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इन समस्याओं को या इस तरह के जो निर्णय होते हैं उनको लेने में समष्टि अर्थशास्त्र एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है और जो है इसके अध्ययन के माध्यम से ही हम इन समस्याओं को सॉल्व कर सकते हैं। जो बेसिक प्रॉब्लम्स होती हैं किसी भी अर्थव्यवस्था की, उन बेसिक प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करने के लिए हमें समष्टि अर्थशास्त्र का अध्ययन आवश्यक है। समष्टि अर्थशास्त्र हमें बहुत ही सहयोग करता है और हमें एक अच्छा पिक्चर प्रस्तुत करने का प्रयास करता है ताकि हम इन समस्याओं को सॉल्व कर सकें, हम इन समस्याओं का समाधान कर सकें और देश का और देश की अर्थव्यवस्था का विकास कर सकें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। आगामी वीडियोस में आपको इसके बारे में और डिटेल जानकारी दी जाएगी। तो thank you.